गाइस, फूलों की बेल तो हम सभी अपने घर में ज़रूर लगाते हैं, लेकिन हम सभी ऐसे फूलों की तलाश में रहते हैं जिस फूल के अंदर काफ़ी ज़्यादा खुशबू हो और वो फूल भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगे। तो आपने काफ़ी सारी फूलों की बेल देखी होंगी, लेकिन आज आपको मैं एक ऐसा प्लांट दिखाने वाला हूँ जो बहुत ज़्यादा यूनिक है और जिसके ऊपर काफ़ी अच्छा फूल भी आता है। तो ये प्लांट आपको कहाँ मिलेगा, इसको कैसे ग्रो करना है, इसको कैसी मिट्टी चाहिए, कितना पानी चाहिए, कितनी खाद चाहिए, कैसे गमले में लगाना चाहिए, ये सारी जानकारी आज आपको देंगे अंकित भाई, जो इस नर्सरी के केयर टेकर हैं। इस नर्सरी में सारा काम वही संभालते हैं। तो अंकित भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी वीडियो में। तो अंकित भाई, सबसे पहले ये बताओ कि ये जो प्लांट है इसको कैसे गमले में लगाना चाहिए?
जी सर। सर इसको जैसे आप बड़े गमले में लगा देंगे तो अच्छा ग्रो और अच्छा हेल्दी और काफ़ी बड़ी बेल बन जाएगी और अच्छी फ्लावरिंग पे आएगी ये। हाँ जी।
अच्छा, तो जैसे अब ये कितने साइज़ के गमले में लगा हुआ है जो ये गमला है हमारा?
ये सभी ये सर अभी आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है।
अच्छा, ठीक है।
हाँ जी।
और इसको खाद कैसी चाहिए, मतलब जैसे इसके ऊपर ज़्यादा फ्लावरिंग आए?
इसको सर आधी खाद और आधी मिट्टी में आप लगा सकते हो। थोड़ी सी रेत में मिला दोगे आप तो आपकी मिट्टी अच्छी हाँ अच्छी पोरस बन जाएगी आपकी मिट्टी, पानी रुकेगा नहीं और काफ़ी हेल्दी और अच्छी फ्लावरिंग पे आ जाएगा ये सर।
अच्छा, पोरस बन जाएगी जिससे हाँ पानी रुकेगा नहीं इसमें। अच्छा, हाँ, तो अब ये देखो इस पर काफ़ी सारे कलियाँ आई हुई हैं। यहाँ पे देखो ये पूरे प्लांट के ऊपर कलियाँ ही कलियाँ हुई ये हो, ये आ रखी हैं। तो इसके ऊपर किस कलर का फ्लावर आता है भाई?
इस पे आपका आएगा सर वाइट कलर का फ्लावरिंग, मोगरे की तरह आएगा फ्लावरिंग और मोगरे की तरह ही फ्रेगनेंस भी होगी इसकी।
अच्छा, खुशबू भी देता है। अरे बहुत बढ़िया।
हाँ जी।
और इसका जो फ्लावर है कितने दिन तक चलेगा?
ये फ्लावरिंग करता सर लगभग आपकी दो महीने तक करेगा फ्लावरिंग पे।
तो दो महीने फ्लावर रहेगा।
हाँ जी।
और फ्लावर खिलने के बाद कितने समय तक पौधे के ऊपर लगा रहेगा?
पौधे के ऊपर सर लगा रहेगा लगभग सर पंद्रह दिन के आसपास में लगा रहेगा आपको।
अरे बहुत बढ़िया है। तो कई बार क्या होता है ना कि कुछ फ्लावर खिलते हैं लेकिन एक से दो दिन में ही वो मुरझा जाते हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
जैसे कि गुड़हल कितना अच्छा फ्लावर है, लेकिन एक दो दिन में ही वो उस काम खत्म हो जाता है उसका।
हाँ जी। हाँ समथिंग one टू वन डेज़ में ख़त्म हो जाता है वो।
हाँ, वन टू डेज़ में वो बिल्कुल फिनिश हो जाता है, लेकिन ऐसा ये नहीं है।
जी।
अच्छा, मेरे को एक चीज़ और बताओ कि इस प्लांट को कटिंग से भी लगाया जा सकता है क्या?
हाँ जी, ये कटिंग से भी लग जाता है, पर इसकी इसका मंथ होता है लगाने का।
अच्छा,
हाँ, कि उसी महीने में लगेगा, बाकी बा, बाकी मंथ में नहीं चलेगा ये।
नहीं चलेगा। और टेक्निक भी हर कोई नहीं लगा पाता कटिंग ठीक तरीके से।
हाँ जी। हाँ जी, ये हाँ हर कोई नहीं लगा पाएगा ये।
अच्छा, तो आपके न
इसको ऐसा अब बंद चाहिए, हवा नहीं चाहिए, वहाँ पे इसकी कटिंग लगाई जाती है, तो ये वहाँ पे ग्रो करता है अच्छे से।
अच्छा, मॉइस्चर ज़्यादा चाहिए, हवा नहीं चाहिए, ह्यूमिडिटी चाहिए।
हाँ ना, हवा नहीं चाहिए। हाँ जी।
अच्छा, और मेरे को आप एक चीज़ और बताओ कि इसको अगर हम ज़मीन में लगा देते हैं तो कितनी बड़ी हो जाएगी?
सर इसको ज़मीन में लगाने के बाद इसको हर महीने आपको मैन्योरिंग ऐड करना पड़ेगा। आप जितना मैन्योरिंग ऐड करोगे उतनी अच्छी और ग्रो और काफ़ी ज़्यादा बड़ी बेल बन जाएगी और लगातार फ्लावरिंग करती रहेगी ये।
अच्छा।
हाँ जी, ये दो महीने समथिंग छोड़ के, दो महीने छोड़ के ये फ्लावरिंग करती रहती है और बहुत सारे गुच्छे में फूल खिलेंगे इसके।
हम्म, तो वो तो अभी मैं देख पा रहा हूँ कि छोटे से गमले में काफ़ी सारे इस पे गुच्छे लगे हुए हैं।
हाँ जी।
अभी खिले तो नहीं है, लेकिन ज़मीन में तो और ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा ये।
हाँ, ये ज़मीन में और अच्छे से ग्रो करता है और बहुत बड़ी बेल जाती है आपकी, लगभग पंद्रह फीट के आसपास से जाएगी। और इसमें मैन्योरिंग ऐड करना आपको ज़रूरी है कि लगातार मैन्योरिंग ऐड करने से क्या होता है, वो हेल्दी भी रहेगा और बहुत सारी फ्लावरिंग पे जल्दी जल्दी से आ जाएगा ये।
हाँ, क्योंकि सब प्लांट्स को न्यूट्रिएंट की तो ज़रूरत होती है, बिना न्यूट्रिएंट का तो कोई भी प्लांट ग्रो कर ही नहीं पाएगा।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
ठीक है।
और ये बहुत हार्डी भी होती है, इसको ये जल्दी से मरने, मरती भी नहीं है ये।
हाँ, वही मैं देख रहा हूँ कि इसकी जो पत्तियाँ काफ़ी ज़्यादा मोटी हैं और आप देख सकते हो पूरा प्लांट ये ग्रीन है, नहीं इस पर एक भी पत्ती येलो नहीं है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना हार्डी प्लांट है और जल्दी मरेगा भी नहीं, जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। और भाई ने भी बताया कि काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट है, तो आप लोग इसको तो अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिएगा। और इस प्लांट में हमको पानी कितना देना होता है?
इसको सर पानी नॉर्मल रखा जाता है, बहुत ज़्यादा पानी इसको नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर भी नहीं चाहिए इसको, सूखा चाहिए, ड्राई चाहिए इसको। हाँ जी।
अच्छा, तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, लोग अपने फूलों की बेल में पानी डालना भूल जाते हैं, फिर वो प्लांट सूख जाता है, तो ऐसे भी इसमें दिक्कत नहीं है। तो एक तो मेरे को ये भी चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। और भाई ये भी बताओ कि इसको हम लोग सनलाइट में रखें, फुल सनलाइट में, या फिर हल्की सी इसको शेडी एरिया में लगाएं?
सर इसको अगर शेड में रखोगे आप तो ये पूरा ग्रीन और बहुत ज़्यादा बेल में फैलेगा, पर फूल कम हो जाएगा इसका। जब आप पूरी फर्स्ट फुल सनलाइट में रख दोगे आप तो अच्छी फ्लावरिंग पे अच्छा ग्रो और अच्छा हेल्दी भी रहेगा ये।
अच्छा। अच्छा, बिल्कुल बढ़िया।
हाँ, जब आप शेड में रखोगे तो इसका फूल ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, ये सनलाइट में आएगा सीधे तो फूल से भर जाएगा पूरा।
अच्छा, फूल से भर जाएगा अभी, चलो बढ़िया।
हाँ जी। चलिए सर आपको दिखाता हूँ मैं मेरे प्लांट पे कितनी सारी कलियाँ और कितनी सारे फूल आ रखे हैं उस पर।
अच्छा।
जैसा कि दोस्तों आपको मैंने बोला है कि मैं उस पेड़ के पास आ गया हूँ और आपको जैसा कि मैं दिखा सकता हूँ कि इस पर कल तक फ्लावरिंग हो जाएगी, बिल्कुल ये फूल खिलने वाला ही है, बिल्कुल ये।
हाँ, तो इसकी जो कलियां हैं ये बन चुकी हैं पूरी, और कल तक इस पर फ्लावर खिल जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी। ये कल पूरा खिल जाएगा सर, पूरा जो इतने बड़ पे बना हुआ है सारे सारे फूल ये खिल जाएंगे ये।
अच्छा, और ये इसलिए है क्योंकि इसको हमने धूप में रखा हुआ है।
हाँ जी, ये धूप में हो है, फुल धूप में, फुल सनलाइट में, गर्मी बरसात जाड़ा सब बाहर ही रहेगा ये सर ये।
अच्छा, ये सब कुछ ये इसको टॉर्चर मतलब बिल्कुल सहन कर लेगा और बढ़िया तरीके से ग्रो करता रहेगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
सो गाइज आई होप आपको ये प्लांट पसंद आया होगा। अगर आपको ये प्लांट पसंद आया है तो आप इसको परचेज़ कर सकते हो लक्ष्मी नर्सरी, जो कि Dehradun में है। इस नर्सरी का एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप लोग यहाँ पे आसानी से आके इस प्लांट को परचेज़ कर सकते हो। और अगर आपको ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस हर रोज़ देखना पसंद है तो आप लोग अभी मेरे चैनल Amazing Gardening को फॉलो ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको ऐसी वीडियोज़ हर रोज़ देखने के लिए मिलती रहें। तो अब बहुत जल्दी मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक आप लोग पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।